जब हम computer ये laptop पर कोई काम करते हैं तो कुछ temporary files उसमें store हो जाती है जैसे जैसे time बढ़ता जाता है ये temporary files ये folders भी बढ़ते जाते हैं और एक time ऐसा आता है कि आपका चहीता laptop ये computer काफी slow हो जाता है इनी temporary folders और files की वजहा से सो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी commands के बारे में बताने वाला हूँ जिनने apply करके आप अपने computer की temporary files और folders को delete कर सकते हैं जैसे आपके computer की speed काफी fast हो जाएगी जैसे आपने नया purchase किया था उस time जो speed थी वही speed उसकी फिर से हो जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं अपनी computer ये laptop पर search करेंगे run run box आजाएगा इसमें सबसे पहली command हम type करेंगे cleanmgr ok करेंगे यहाँ पर c drive को select करेंगे ok कर देंगे हमारे system में जितनी भी temporary files हैं जिनकी कोई जरूरत नहीं है वो सब यहाँ पर show होगी आप उन्हें यहाँ पर select करेंगे और उसके बाद ok कर देंगे delete files पर click करेंगे और ये सभी files delete हो जाएगी इसके बाद search करेंगे run इसमें दूसरी command type करेंगे prefetch ok कर देंगे यहाँ पर बहुत सारी ऐसी files आ जाएगी जो आपके computer को slow बना रही है तो आप इन्हें यहाँ पर ctrl plus e सबको select करेंगे और यहाँ से इसको delete कर देंगे yes करेंगे इसके बाद फिर से run करेंगे यहाँ पर type करेंगे third command percentage sign temp percentage sign ok यहाँ पर बहुत सारे temporary folders और temporary files आ जाएगी आप इन्हें सबको ctrl plus a select करेंगे और इसके बाद shift plus delete कर दीजिए इसके बाद search करेंगे run और यहाँ पर एक command type करेंगे tree t r e ok कर देंगे यहाँ पर एक process start होगा और आपका computer बिल्कुल clean हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर आपका computer बिल्कुल ही clean हो चुका है अब आप इसे use करके देखिए आप कोई भी program open करेंगे बहुत ही fast यहाँ पर open होगा यहाँ पर आप एक साथ कितने भी programs आप यहाँ पर start कर लीजिए सभी यहाँ पर बहुत अच्छे से work करेंगे क्योंकि आपके computer की जितनी भी temporary files थी ऐसी files या folders थे जो आपके computer की slow बना रहे थे वो सब यहाँ पर delete हो जुके है मेरा computer काफी slow चल रहा था तब मैंने ये method अपनाए तो उसके बाद मेरा computer काफी fast हो गया है मेरे computer की C drive में 6 GB space free था लेकिन ये चारों command supply करने के बाद उसमें 12 GB space free हो गया आप समझ सकते हैं 6 GB temporary files और folders वो भी आपकी C drive में आपकी computer को कितना slow बना सकते हैं तो अगर आपका computer भी slow चल रहा है तो आप इन commands को apply करिए और result आप खुद ही देखेंगे अगर आप कोई वीडियो पसंद आ है तो like करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई question है तो आप नीचे comment करके पूर सकते हैं